हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। g_s wale bhaiya आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग पॉलिटी का सेक्शन पढ़ रहे थे जिसमें हम लोगों ने लोकसभा की थ्योरीज और एमसीक्यूज बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट कर ली। अब हम लोगों का ये सेशन शीघ्र अवलोकन मतलब One Liner का होगा। One Liner बहुत आवश्यक होते हैं हमारी मेमोरी बूस्टअप के लिए दोस्तों, ठीक है। इसीलिए One Liner की भी प्रैक्टिस करनी चाहिए जो हमको चीज़ें याद कराने में बहुत मददगार होती है। इसके पहले हम लोगों ने लोकसभा तक बहुत अच्छे तरीके से थ्योरीज, एमसीक्यूज और One Liner बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करते आए हैं रेगुलेटिंग एक्ट की क्लास से लेकर के अनुच्छेद 80 तक। ये इक्यासीवां अनुच्छेद के बारे में है लोकसभा, ठीक है। तो इसके पहले अगर आप लोगों ने कोई वीडियो नहीं देखी होगी तो मस्ट है देखना जाके। अगर क्वेश्चन आता है इससे बाहर जाएगा ही नहीं, आप कोई भी एग्जाम दे दे दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों पॉलिटी विद क्वालिटी में हम लोग अब जो है अपने शीघ्र अवलोकन की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा का प्रावधान किया गया है? तो किस अनुच्छेद में लोकसभा का प्रावधान किया गया है? इक्यासी में किया गया है। पहले हम लोगों ने थ्योरीज पढ़ी, फिर एमसीक्यूज पढ़ी, उसमें भी एक क्रम से हमने सारे क्वेश्चंस को सजाया था और इसमें भी ऐसे सजाया है कि आप लोगों का समस्त सिलेबस एक बार फिर से रिवाइज हो जाए दोस्तों, ठीक है। तो इक्यासी हो जाएगा। दूसरा है, मूल संविधान में लोकसभा अध्यक्ष की संख्या कितनी थी? तो मूल संविधान में जब संविधान लागू हुआ तो सदस्यों की संख्या पांच सौ थी, ध्यान देना है, ठीक है। तीसरा है, वर्तमान में लोकसभा सदस्य की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो अधिकतम संख्या पांच सौ पचास हो सकती है वर्तमान में, ठीक। चौथा है, लोकसभा सदस्य बनने के इच्छुक व्यक्ति को कम से कम कितनी आयु का होना आवश्यक है? तो कितनी आयु का होना आवश्यक है? न्यूनतम उसकी पच्चीस वर्ष होना आवश्यक, हम लोग पढ़ चुके हैं उसकी योग्यताओं में। पांचवा है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है? तो अनुच्छेद पचहत्तर तीन के तहत, ठीक है। और सामूहिक रूप से उत्तरदायी लोकसभा के प्रति होता है और व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी मंत्री अनुच्छेद पचहत्तर दो के तहत राष्ट्रपति के प्रति होता है, ठीक है। सिक्स्थ है, राष्ट्रपति द्वारा दो आंग्ल भारतीय सदस्यों का लोकसभा में मनोनयन किस अनुच्छेद के अंतर्गत था? अनुच्छेद तीन सौ इकतीस के अंतर्गत था, मतलब एक सौ चारवें संविधान संशोधन के माध्यम से इसको हटा दिया गया और पच्चीस जनवरी दो हज़ार बीस से इनकी नियुक्ति को निष्प्रभावित कर दिया गया, ठीक है। सातवां है, लोकसभा में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित स्थान कितना है? तो अनुसूचित जाति के लिए चौरासी है, अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस क्रमशः है, ठीक। आठवां है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों की सीटों का आरक्षण है? तो संविधान में लोकसभा में तीन सौ तीस है, विधानसभा में तीन सौ बत्तीस है, ठीक है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए। और लोकसभा में आंग्ल भारतीयों के लिए तीन सौ इकतीस था और विधानसभा में तीन सौ तैंतीस है, ठीक है, ध्यान देना। और इन सब में संशोधन का प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस करता है, ठीक, ध्यान देना। नाइन्थ है, लोकसभा में सीटों का आवंटन किस आधार पर किया जाता है? तो जनसंख्या के आधार पर किया जाता है, सही बात है। दसवां है, जनसंख्या के आधार पर सीटों का आवंटन किस नियमावली के तहत किया जाता है? मतलब लोकसभा में सीटों का आवंटन जो होगा वो किस नियमावली के तहत किया गया? लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम, मतलब रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल्स एक्ट उन्नीस सौ पचास में ये नियम लाया गया था, ठीक है, कि लोकसभा में जो सीटों का आवंटन होगा वो जनसंख्या के आधार पर होगा। और ये जनसंख्या का आधार जो होगा वो तो ठीक बता दिया गया, लेकिन वर्तमान में जो जनसंख्या का आधार होगा वो कब निर्धारित किया गया था, किस जनगणना के बाद निर्धारित किया गया था? तो 1971 की जनगणना के बाद निर्धारित किया गया था। और निर्धारित किया गया था 1971 की जनगणना के बाद जनसंख्या का आधार, वो जनसंख्या का आधार कब तक अपरिवर्तित होगा, मतलब कब तक परिवर्तित नहीं होगा? तो 2026 तक अपरिवर्तित होगा, मतलब परिवर्तित नहीं होगा। ठीक है, ध्यान देना है। और ये किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? ये 2026 वाला, ये चौरासीवें संविधान संशोधन के तहत किया गया था। ठीक है, ध्यान देना पूरा। ग्यारहवां, इकसठवां संविधान संशोधन 1989 किससे संबंधित है? तो वयस्क मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष कर दी गई थी। ये चीज हम लोग पढ़ चुके हैं। बारहवां है, लोकसभा प्रत्याशी के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो 25 वर्ष होनी चाहिए। ठीक। तेरहवां है, लोकसभा सदस्य की योग्यता संबंधी कानून का निर्धारण कौन करता है? संसद करेगी, संसद कानून बनाएगी। ठीक है, सही है। चौदहवां है, लोकसभा का कार्यकाल पांच वर्ष कब से निर्धारित होता है? तो पांच वर्ष निर्धारित होता है उसके अधिवेशन की प्रथम तिथि से, है कि नहीं? लोकसभा के पहले अधिवेशन की पहली तिथि से शुरू हो जाती है उसकी कार्यकाल की गणना। ठीक है। पंद्रहवां है, लोकसभा का कार्यकाल कब बढ़ाया जाता है? तो आपातकाल के दौरान बढ़ाया जा सकता है, है कि नहीं? लेकिन केवल एक बार में, अभी देखते हैं। सोलहवां है, आपातकाल के दौरान लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है? एक बार में केवल एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है और कितनी बार भी बढ़ाया जा सकता है। और इंदिरा गांधी की सरकार में 1976 में एक एक करके दो बार बढ़ाया गया था, मतलब एक एक साल करके दो बार बढ़ाया गया था। सत्रहवां है, लोकसभा का स्थगन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो लोकसभा का स्थगन लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जा सकता है। लोकसभा के सत्र का आह्वान किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा। लोकसभा के सत्र का सत्रावसान किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा। लोकसभा का विघटन किसके द्वारा किया जाता है? मंत्रिपरिषद या प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है। अठारहवां है, संसद के सत्र, सत्रावसान और विघटन संविधान के किस अनुच्छेद में है? पचासी, और इसका अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को है। ठीक है। उन्नीसवां है, संसद के सत्र का आह्वान, सत्रावसान और विघटन किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ठीक। बीसवां क्वेश्चन है, संसद के प्रत्येक सदन के अधिवेशन के लिए समय व स्थान किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित किया जाता है। राष्ट्रपति यह निर्धारित करते हैं कि संसद का जो सत्र होगा वो कहाँ होगा, दिल्ली में होगा या कहीं और होगा, किस समय पर होगा, राष्ट्रपति निर्धारित करते हैं। जैसे लोकसभा का, जैसे उत्तर प्रदेश में एक बार राज्य विधानसभा का जो जो स्थान था वो लखनऊ से ना होकर के प्रयागराज में हो गया था। ठीक है, ध्यान देना है। <clears throat> इक्कीसवां है, राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा को समय पूर्व भंग किसकी सिफारिश पर किया जाता है? मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर या प्रधानमंत्री की सिफारिश पर किया जाता है। ठीक है। बाईसवां है, प्रोटेम स्पीकर का चुनाव कौन करता है? तो प्रोटेम स्पीकर का चुनाव राष्ट्रपति करता है। ठीक है, ध्यान देना है। सबसे वरिष्ठतम सदस्यों में से, नवनिर्वाचित लोकसभा के सबसे वरिष्ठतम सदस्यों में से प्रोटेम स्पीकर का चुनाव राष्ट्रपति करता है। तेईसवां है, निर्वाचित लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? तो शपथ दोस्तों प्रोटेम स्पीकर दिलाता है। ठीक है, तीसरी अनुसूची के अनुसार। ठीक, ध्यान देना है।
चौबीसवां, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। और लोकसभा अध्यक्ष यदि अनुपस्थित है तो लोकसभा का उपाध्यक्ष करेगा, और लोकसभा उपाध्यक्ष यदि अनुपस्थित है तो राज्यसभा का सभापति नहीं करेगा, क्योंकि राज्यसभा का सभापति पदेन सभापति होता है। और किस पद पर रहने के कारण पदेन सभापति होता है? उपराष्ट्रपति के पद पर रहने के कारण पदेन सभापति होता है। अब जब उपराष्ट्रपति सदन का सदस्य है ही नहीं तो सदन की जब संयुक्त बैठक होती है, मतलब लोकसभा मतलब संसद की जब संयुक्त बैठक होती है तो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता उसका सदस्य ही करता है, और उपराष्ट्रपति उसके सदस्य होते नहीं तो वो करेंगे ही नहीं। इसीलिए राज्यसभा का सभापति नहीं करके राज्यसभा का उपसभापति करता है यदि उपाध्यक्ष और अध्यक्ष अनुपस्थित हैं लोकसभा। ठीक है, ध्यान देना। पच्चीसवां है, लोकसभा में एक दिन में तारांकित प्रश्नों की अधिकतम संख्या बीस हो सकती है। ठीक, छब्बीसवां है, अविश्वास प्रस्ताव का वर्णन लोकसभा की किस नियमावली में पढ़ चुके हैं? नियमावली 198 में है। ठीक है, ध्यान देना है। संयुक्त अधिवेशन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 108 में है। अट्ठाईसवां है, संयुक्त अधिवेशन किन विधेयकों के संबंध में नहीं बुलाई जा सकती है? तो धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाई जा सकती है। संयुक्त अधिवेशन केवल बुलाई जा सकती है साधारण विधेयक से। अब साधारण विधेयक कौन से होते हैं? ऐसा विधेयक जो ना तो धन विधेयक है ना तो संविधान संशोधन विधेयक है, हो जाता है हो जाता है साधारण विधेयक दोस्तों। ठीक है, ये ध्यान देना है। और साधारण विधेयक बुलाने के लिए कौन कौन सी तीन परिस्थितियां आवश्यक हैं? तो तीन परिस्थितियां कौन कौन सी आवश्यक हैं? यदि कोई विधेयक, कोई साधारण विधेयक एक सदन से पास होकर के दूसरे सदन में जाता है तो पहली कंडीशन है दूसरा सदन उससे उसे अस्वीकार कर दे। ठीक है, दूसरा सदन के दूसरे सदन के द्वारा प्रस्तावित संशोधन से पहला सदन इत्तेफाक रखता हो, पहला सदन मानता ना हो, पहला पहला सदन अस्वीकार कर दे, या या दूसरा सदन उस विधेयक को रखे रखे छह माह का समय बीत जाता है। तो इन तीन कंडीशंस में क्या होता है, साधारण विधेयक पर लोक साधारण विधेयक पर संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है। ठीक है, उनतीसवां, संयुक्त बैठक की समस्त कार्यवाही किस सदन की प्रक्रिया के अनुसार होती है? तो लोकसभा की प्रक्रिया के अनुसार होती है। जो संयुक्त बैठक होगी उसकी जो कार्यवाही होगी लोकसभा की प्रक्रिया के अनुसार होगी। और और संयुक्त बैठक के संबंध में जो नियम बुलाता है, नियम कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बनाता है नियम, सॉरी नियम राष्ट्रपति बनाता है, और राष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति के परामर्श पर बनाता है। ठीक है, ध्यान देना है। तीसवां है, लोकसभा का अध्यक्ष की अनुपस्थिति में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो राज्यसभा का उपसभापति करता है, मतलब लोकसभा के उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में राज्यसभा का उपसभापति करेगा। इकतीसवां, लोकसभा का पहला अधिवेशन कब हुआ? तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को लोकसभा का पहला अधिवेशन और राज्यसभा के पहला अधिवेशन होता है। लेकिन राज्यसभा का जो गठन होता है वो तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को होता है। ठीक, बत्तीसवां है, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाएगा यदि उसके द्वारा उस पर कोई कार्यवाही नहीं की जाती है तो चौदह दिनों तक यदि राज्यसभा के द्वारा कोई कार्यवाही नहीं की जाएगी तो लोकसभा जिस रूप में प्रस्तुत की होगी उसी रूप में उसको पारित मान लिया जाएगा।
तैंतीसवां है, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करते हैं? तो लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। चौंतीसवां है, कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, यह विनिश्चय कौन करता है? तो यह विनिश्चय लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। ठीक, पैंतीसवां है, वित्त विधेयक संसद के किस सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है? तो केवल और केवल लोकसभा में प्रस्तावित किया जा सकता है। ठीक है, छत्तीसवां है, लोकसभा में विश्वास प्रस्ताव कौन प्रस्तुत करता है? तो लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष के लोग प्रस्तुत करते हैं और उसके एवज में विश्वास प्रस्ताव प्रधानमंत्री प्रस्तुत करते हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना, विश्वास की जगह अविश्वास पढ़ लेंगे तो गलत हो जाएगा। सैंतीसवां है, लोकसभा में विपक्ष के नेता को किसके समान वेतन व अन्य सुविधाएं प्राप्त होती हैं? तो लोकसभा में विपक्ष का नेता कौन होता है? कैबिनेट मंत्री होता है, तो उसको कैबिनेट मंत्री के समान वेतन और अन्य सुविधाएं प्राप्त होती हैं। अड़तीसवां है, कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों की सर्वाधिक प्रतिनिधित्व करता है? तो सर्वाधिक जनसंख्या अनुसूचित जनजातियों की मध्य प्रदेश में है, तो मध्य प्रदेश ही करेगा, छह सदस्य हैं उसके पास। ठीक है, उनतालीसवां है, लोकसभा का क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा निर्वाचन कौन सा है? तो क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा निर्वाचन क्षेत्र लद्दाख का है दोस्तों। ठीक है, चालीसवां है, लोकसभा अध्यक्ष का चयन कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष का चयन लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा किया जाता है। इकतालीसवां है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? तो लोकसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को सौंपते हैं। ठीक, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो मीरा कुमार थी। ये सब चीज हम लोग पढ़ चुके हैं पहले। तिरालीसवां, भारत में कौन प्रथम जनजाति लोकसभा अध्यक्ष था? तो पीए संगमा थे। ठीक है, चौवालीसवां, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में लोकसभा का पहला आम चुनाव हुआ था। पैंतालीसवां, लोकसभा में सर्वाधिक स्थान का आवंटन किस राज्य से? तो सर्वाधिक आवंटन अस्सी है उत्तर प्रदेश से, उसके बाद महाराष्ट्र है अड़तालीस, फिर पश्चिम बंगाल है बयालीस, फिर बिहार है चालीस, फिर तमिलनाडु है उनतालीस। ठीक है, ये सब चीजें ध्यान देनी है। फोर्टी सिक्स है, लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोकसभा का नेता प्रधानमंत्री होता है। सैंतालीसवां, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष जिनके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था कौन थे? जीबी मावलंकर थे, और यही पर पहले लोकसभा अध्यक्ष भी थे जीबी मावलंकर थे। और कौन लाया था? जेबी कृपलानी के समर्थक लोग लाए थे, जो वो भी लाए थे और उनके समर्थक लोग। अड़तालीसवां है, लोकसभा का सचिवालय किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा नियंत्रित होता है कि नहीं। उनचासवां है, भारत में संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति लोक लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है। ये सब चीजें हम लोग अभी आगे के सेक्शंस में भी, थ्योरीज में भी पढ़ेंगे, समितियां क्या होती हैं क्या नहीं होती, ठीक है, ये सब चीजें पढ़ेंगे। संसद के किस सदन को लोकप्रिय सदन कहा जाता है? तो निम्न सदन अर्थात लोकसभा को लोकप्रिय सदन कहा जाता है। इक्यानवे सत्रहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन थे? इंपॉर्टेंट है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। ठीक है, बावन है, लोकसभा के कौन से अध्यक्ष राष्ट्रपति भी नियुक्त हुए थे? मतलब कौन से ऐसे लोकसभा के अध्यक्ष थे जो राष्ट्रपति भी नियुक्त हुए थे? तो नीलम संजीव रेड्डी थे दोस्तों। ठीक है, तिरपन है, लोकसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष पद का उद्भव कब हुआ था? मतलब 1919 के अधिनियम में लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पद का अनुभव उद्भव हुआ था और इनके गठन कब किया गया था? 1921 में कर दिया गया था, ठीक है। चौवनवा है, लोकसभा की दो बैठकों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतराल होना चाहिए? तो दो बैठकों के बीच अधिकतम छह माह का अंतराल होना चाहिए। पचपनवा है, किस वर्ष लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या न्यूनतम थी? तो महिला सांसदों की संख्या 1977 में छठवीं लोकसभा में न्यूनतम थी दोस्तों, ठीक है, ध्यान देना है। छप्पन है, लोकसभा के किसी विधेयक पर बहस किस वाचन में होता है? तो पहले वाचन में प्रस्तुत किया जाता है, बहस वार्तालाप मतलब उस पर जो है बहस जो होता है वो द्वितीय वाचन में होता है, ठीक है। सत्तावनवा है, लोकसभा अध्यक्ष कास्टिंग वोट का प्रयोग कब करते हैं? मतलब निर्णायक वोट का वोट का प्रयोग कब करते हैं? जब केवल मत बराबर होने पर, जब मत बराबर की स्थिति में होगी तो वो कास्टिंग वोट या निर्णायक मत का प्रयोग करते हैं। अट्ठावन है, लोकसभा के चुनाव के मामले में सामान्य वर्ग तथा अनुसूचित जनजाति या अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों द्वारा जमा की गई जमानत राशि कितनी होती है? तो सामान्य वर्ग के लिए पच्चीस हजार होती है, अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए साढ़े बारह हजार रुपए होती है, ठीक है। उनसठवां है, लोकसभा की बैठक कैसे समाप्त की जा सकती है? तो लोकसभा की बैठक स्थगन, सत्रावसान और विघटन के द्वारा समाप्त की जा सकती है और तीनों किसके द्वारा समाप्त की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। और विघटन प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक है। साठवां है, एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाने आवश्यक है? तो एक बार एक सत, एक वर्ष में न्यूनतम दो बार बुलाए जाने आवश्यक है, क्योंकि उनमें छह माह का अधिक का गैप नहीं होना चाहिए और इस प्रकार से दो एक वर्ष में दो बार आ जाता है, ठीक है। सामान्यतः या परंपरागत रूप से तीन बार बुलाए जाते हैं, बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन, ठीक है। ये सब आगे वाली क्लास में पढ़ेंगे, थ्योरी क्लास में, ठीक है। इकसठवां है, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व कैसे भंग किया जा सकता है? उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व तो राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर भंग किया जा सकता है, ठीक है। बासठवां है, लोकसभा चुनाव का प्रत्याशी अपनी जमानत कब खो देता है? जमानत कब खो देगा? जब उसको वैध मतों का एक बटे छह भाग नहीं प्राप्त होगा तब। तिरसठवां, वही जो पच्चीस हजार रुपया दिए थे और साढ़े बारह हजार रुपया दिए थे, वही। लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक रहेगा? तो 2026 तक रहेगा, ठीक है। चौसठवां है, संसद की दोनों सदनों की बैठक के लिए न्यूनतम कितने सदस्यों की उपस्थिति अनिवार्य है? एक बटे दस सदस्यों की, मतलब दस प्रतिशत की, मतलब लोकसभा के लिए पचपन सदस्य, राज्यसभा के लिए पच्चीस सदस्य, मतलब इसका है गणपूर्ति या कोरम दोस्तों, ठीक है, इसका मतलब ये है। पैंसठवां है, लोकसभा में शून्यकाल की अवधि कितने अधिकतम कितनी हो सकती है? लोकसभा में शून्यकाल की अवधि एक घंटा होती है, बारह से एक बजे तक, इसीलिए हम लोग बारह बजता है तो इसलिए हम लोग कहते हैं शून्यकाल हो गया, ठीक है।
और ये मीडिया के द्वारा नामकरण दिया गया, ठीक है। छाछठवां है भारतीय संविधान, भारतीय संसद का स्वर्ण जयंती समारोह कब मनाया गया? तो 13 मई 2002 को। 13 मई को मनाया जाना क्यों आवश्यक है? क्योंकि 13 मई को ही लोकसभा और राज्यसभा की प्रथम बैठक होती है, अधिवेशन होता है, ठीक है। तो 13 मई उन्नीस सौ बावन, अब स्वर्ण जयंती मनाया जाता है, 50 जोड़ दो तो 2002 आ जाता है, ठीक है। रजत जयंती 25 वर्ष मनाई जाती है, स्वर्ण जयंती 50 वर्ष तक मनाई जाती है, हीरक जयंती 75 वर्ष में मनाई जाती है और शताब्दी वर्ष 100 वर्ष तक मनाया जाता है, ठीक है। सिक्सटी सेवन है लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करते हैं? तो लोकसभा के उपाध्यक्ष करते हैं। सिक्सटी एट है अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने के बाद क्या होता है? तो सरकार को इस्तीफा देना पड़ता है, और क्या होगा, है कि नहीं। सिक्सटी नाइन्थ है अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कम से कम कितने लोकसभा सदस्यों का समर्थन की जरूरत होती है? तो पचास। ये नहीं कि किसी एक का भी मन किया चलो अविश्वास प्रस्ताव लाते हैं, ऐसा नहीं होगा। अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए न्यूनतम पचास सदस्यों के समर्थन की आवश्यकता होती है। सत्तरवां आपातकाल के दौरान लोकसभा का कार्यकाल कब बढ़ाया गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार में एक एक वर्ष के करके दो बार बढ़ाया गया था। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने सत्तर क्वेश्चंस One Liner भी कर लिए जो कि एग्जाम ओरिएंटेड हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं ये सब। आप लोगों के लिए ये सब सेशंस ज्वाइन करना बहुत आवश्यक होता है। दोस्तों इसका पीडीएफ हम लोग g_s wale bhaiya के टेलीग्राम ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर हम भेज देंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये सारी चीजें आप लोग बार बार रिवाइज करिएगा, बार बार पढ़िएगा, क्योंकि कुछ अगर इसमें से नया मिले अपने नोटबुक में जरूर उसको नोट करिएगा। एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और रिवाइज जरूर करिएगा दोस्तों। दोस्तों हमारा सिलेक्शन SSC में हुआ, रेलवे में हुआ, हमने यूपी पीसीएस का इंटरव्यू भी दिया, इसमें ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट थी। हम एमसीक्यूज भी लगाते थे, थ्योरीज में भी मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करते थे, One Liner भी लगाते थे, इसीलिए दोस्तों हमको चीजें याद हो जाती थी दोस्तों, ठीक है। तो ऐसे आपको भी याद होंगी, आप लोग भी इन सब चीजों को फॉलो करिएगा दोस्तों, ठीक है। और ये हम नहीं बता रहे, हमको किसी ने बताया था, ये मत सोचिएगा कि हम बता रहे हैं आपको, है कि नहीं, हम नहीं बता रहे हैं आपको, हमको किसी महापुरुष ने बताया था, तो हम इसलिए आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है सिलेक्शन लेने की। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको सेशन बहुत पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।